पर अगर incorrect password यह दिखा रहा है तो इस वीडियो को देख लिजिएगा गाइस क्या आप भी अपनी Facebook अकाउंट को लोग इन करते वक्त यहाँ पर incorrect password दिखा रहा है और आप बहुत ही परिशान है तो आज के इस वीडियो को देख लिजिएगा आप सबको मैं एक रिक्वेस्ट करता हूँ इस वीडियो को अभी दग आपने लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके आप बैल आइकुन को प्रेस करके रेके फ्रेंट चलिए वीडियो शुरू कर लेते है तो साथियो इस प्राब्लेम को स कर देश सब्सक्राइब आप सतुरख आपका फेसपू करने मांग रहा है तो इसको अप डेट दे रहा हूँ आप भी अपनीगे प्लेंट के प्लेस्टर होनी के वांप सब्सक्राइब तो नहीं इंट वरी में आपको दिखाया देगा लेकिन आपका पासवर्ड पे अगर incorrect दिखा रहा है तो नीचे आपको दिखा देगा forget in password आपको forget in password पे क्लिक कर देना है forget in password पे आपको क्लिक कर देना है forget in password पे क्लिक करने के साथ दोस्तों यहाँ पे दिखा देगा find your account यानि कि आपका account को find करने के लिए कह रहा है नीचे दिखा रहा है interior mobile number यानि कि जिस mobile number से आप इस facebook id को create किया था इसी mobile number को यहाँ पर डाल दीजिएगा ठीक है register mobile number को आप यहाँ पर डाल दीजिएगा जो number आपने facebook id के साथ मतलब connect किया था वही mobile number यहाँ पर डाल दीजिए तो guys finally मैंने अपनी mobile number डाल दीजिए और continue कर दीजिए तो साथ यह mobile number डाल के continue करने की बाद आपका इसी number से जितनी भी facebook id आपने create किया है सभी के सभी account जो है आपका सामने में बिल्कुल ही आजाएगा तो इन में से आप जो account login करना चाहते हूँ यानि कि जो account पे incorrect password problem आ रहा है तो इस account को आप choose कर लिजिएगा जैसे कि मेरा एक account में open करना चाहता हूँ तो मैं इस account को choose कर रहा हूँ आप भी account choose कर लिजिएगा account जैसे आप choose करेंगे इन में से आपका account direct जो है आपका account open हो जाएगा यहाँ पे आप देख पा रहे है ठीक है ऐसी तरह जो ही आप incorrect password इस problem को solve करके आप जो ही अपने ID को open कर सकते है यानि कि login कर सकते है I hope इस वीडियो की माद्दें से आपने incorrect password वाला problem solve करके अपना Facebook account को open कर लिया होगा login कर लिया होगा